राधे राधे दोस्तों, आज मैं आप सभी के साथ बेसन की बहुत ही टेस्टी सब्जी की रेसिपी शेयर करूंगी, जिसको बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। पाँच से सात मिनट में बन करके तैयार हो जाती है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। गर्मियों में हमें समझ नहीं आता है कि क्या सब्जी बनाए, तो आप इस तरीके से बेसन की ये वाली सब्जी बना करके तैयार कर सकते हैं, मिनटों में बन करके तैयार हो जाती है। तो इसके लिए हमें यहाँ पर लेना है बेसन। तो मैंने यहाँ पर एक कटोरी बेसन लिया है। आप यहाँ पर बेसन की क्वांटिटी अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं, कम ज़्यादा जितनी भी आपको सब्जी बनानी है। तो एक कटोरी बेसन से यहाँ पर सात से आठ लोगों के लिए सब्जी बन करके तैयार हो जाती है। तो अब हमें यहाँ पर एक चम्मच नमक और आधी छोटी चम्मच लाल मिर्ची पाउडर डाल देना है और थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके हमें यहाँ पर इसका एक घोल बना करके तैयार कर लेना है। तो जो घोल हमें यहाँ पर बनाना है, हमें यहाँ पर घोल हल्का सा पतला बनाना है। तो जैसा हम यहाँ पर बूंदी के लिए बनाते हैं सेम वैसा ही हमें यहाँ पर घोल बना करके तैयार कर लेना है। तो एक बारी में सारा पानी नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा करके हमें यहाँ पर पानी को डालते जाना है और इस तरीके से एक ही डायरेक्शन में हमें यहाँ पर इसको चलाते जाना है ताकि बेसन के अंदर लम्स ना बने। तो बेसन को यहाँ पर दो मिनट तक हमने अच्छे से फेंट लिया है, एकदम सॉफ्ट हो चुका है, ये देख सकते हैं। और बैटर हमारा, तो मैं यहाँ पर आपको बैटर की थिकनेस दिखा देती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, इतना हमें यहाँ पर इसको पतला रखना है। अब हमें क्या करना है, अब हमें यहाँ पर इस तरीके की एक जाली लेनी है, जो हम पूरियाँ तलते हैं वो वाली हमें यहाँ पर जाली लेनी है। इससे हम यहाँ पर बूंदी बना करके तैयार करेंगे। तो गैस पर हमें कढ़ाई को पहले से ही गर्म करने के लिए रख देना है और तेल हमारा जो है अच्छे से गर्म हो चुका है। जब तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा उसके बाद हमें यहाँ पर ये पूरी तलने वाली जाली लेनी है और इसके ऊपर हमें यहाँ पर थोड़ा-थोड़ा करके बेसन को डालते जाना है। और इस तरीके से हमें यहाँ पर कोई भी चम्मच लेनी है या फिर कोई भी स्पैचुला लेना है और इस तरीके से हल्का सा हमें टैप कर देना है। हमारी जो बूंदी है बहुत ही आसानी से बन करके तैयार हो जाएगी और एकदम गोल गोल बनेगी। तो इसी तरीके से हमें यहाँ पर सारी बूंदियों को बना लेना है और उसके बाद अलटते पलटते हमें यहाँ पर अच्छे से इसको क्रिस्पी होने तक सेक लेना है। ये जो बूंदी की सब्ज़ी बन करके तैयार होती है बहुत ही स्वादिष्ट लगती है खाने में। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर बूंदी बिल्कुल अच्छे से सीख करके तैयार हो चुकी है, बिल्कुल क्रिस्पी हो गई है और कलर भी बहुत ही प्यारा आया है। तो बस अब हमें यहाँ पर इसको एक प्लेट में निकाल करके रख लेना है और इसी तरीके से बाकी की बची हुई सारी बूंदी को हमें बना करके तैयार कर लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने सारी बूंदी को बना करके तैयार कर लिया है। ज़रा से बेसन में ढेर सारी हमारी बूंदी बन करके तैयार हो चुकी है। तो अब हमें यहाँ पर लेनी है तीन मीडियम साइज़ के टमाटर, पाँच से छः हरी मिर्ची और अदरक लेनी है हमें यहाँ पर।
अगर आप प्याज लहसुन खाना पसंद करते हैं तो आप यहाँ पर प्याज लहसुन भी डाल सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर प्याज लहसुन नहीं डाले हैं। अब हमें यहाँ पर लेना है ग्राइंडिंग जार और ग्राइंडिंग जार में हरी मिर्ची को भी साथ में डाल देंगे और साथ ही साथ हमें यहाँ पर डाल देना है अदरक का टुकड़ा और टमाटर को भी हमें यहाँ पर रफली चॉप कर लेना है और रफली चॉप करने के बाद अब हमें इसको अच्छे से बिल्कुल फाइन पीस करके तैयार कर लेना है। तो चलिए इसको पीस करके तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमने टमाटर की बिल्कुल फ़ाइन प्यूरी बना करके तैयार कर ली है। तो आप देख सकते हैं बिल्कुल अच्छे से हमने यहाँ पर प्यूरी बना ली है। अब इसको हमें साइड में रख देना है और गैस पर हमें कढ़ाई को चढ़ा देना है। हमें यहाँ पर लेना है सरसों का तेल। आप चाहें तो यहाँ पर अपनी पसंद के कोई भी ऑयल में इसको बना सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर एक बड़ा चमचा ऑयल लिया है और तेल को अच्छे से हमें गर्म कर लेना है। जब तेल अच्छे से हमारा गर्म हो जाएगा तब हमें यहाँ पर एक चम्मच जीरा डाल देना है और जीरे को अच्छे से हमें भून लेना है। अब हमें यहाँ पर ऐड कर देनी है टमाटर की प्यूरी और इसको अच्छे से हमें चला देना है। अब हम यहाँ पर ऐड करेंगे मसाले। तो एक चम्मच हमें यहाँ पर डाल देना है नमक। नमक आप यहाँ पर अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्ची पाउडर और आधी छोटी चम्मच हमें यहाँ पर डालना है धनिया पाउडर। तो बस ज़्यादा मसाले हमें यहाँ पर नहीं डालने हैं, बेसिक से मसाले हम यहाँ पर डालेंगे और सभी को अच्छे से हमें यहाँ पर मिक्स कर देना है। आधी छोटी चम्मच हम यहाँ पर ऐड कर देंगे कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर। इससे जो है कलर और टेस्ट दोनों बहुत ही अच्छे आते हैं। आप चाहे तो डालें, वरना इसको स्किप भी कर सकते हैं। तो बस अच्छे से हमें यहाँ पर इसको मिक्स कर देना है और इसको ढक करके रख देना है दो से तीन मिनट के लिए। गैस की फ्लेम अभी यहाँ पर आपको लो टू मीडियम रखनी है और जब तक इसको भूनना है मसाले को, जब तक कि ये तेल ना छोड़ दें। तो इसको चेक कर लेते हैं, दो से तीन मिनट हो चुकी है। तो देखिए फ्रेंड्स, अभी मसाला जो है हमारा अच्छे से भून करके तैयार नहीं हुआ है। तो इसको मैंने यहाँ पर एक से डेढ़ मिनट के लिए पकाया है। अभी इसको थोड़ा सा और हमें यहाँ पर भूनना है। अभी जो है तेल इसने अच्छे से नहीं छोड़ा है। तो आप कोई भी सब्ज़ी बनाए, मसाला आपको यहाँ पर अच्छे से भूनना है। अगर मसाला अच्छे से भुना होगा तो सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बन करके तैयार होगी। इस बात का आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर एक मिनट और हमने यहाँ पर मसाले को अच्छे से भूना है और बिल्कुल कलर बहुत ही प्यारा आया है और जो मसाले ने तेल भी छोड़ दिया है। तो अब हमें यहाँ पर ऐड कर देना है पानी। तो पानी आपको यहाँ पर थोड़ा सा ज़्यादा डालना है क्योंकि जो बूंदी होती है वो बहुत ही जल्दी से पानी को ऑब्जॉर्व कर लेती है। तो मैंने यहाँ पर तीन गिलास पानी डाला है और पानी डालने के बाद अब इसे वापस से हमें ढक करके रख देना है और इसमें एक अच्छा सा उबाल आने देना है। जैसे ही सब्ज़ी के अंदर उबाल आ जाएगा तभी हमें यहाँ पर डाल देनी है बूंदी। और जैसे ही हम बूंदी डालेंगे उसके बाद हमें इसको ज़्यादा नहीं पकाना है। एक भाप में हमारी जो बूंदी है बन करके तैयार हो जाती है। तो हमें यहाँ पर इसको अच्छे से मिक्स कर देना है और मिक्स करने के बाद इसको वापस से हमें ढक करके रख देना है एक मिनट के लिए। बहुत ही जल्दी से ये सॉफ्ट हो जाती है तो इसको हमें ज़्यादा देर नहीं पकाना है।
तो एक मिनट हो चुकी है, अब हम यहाँ पर चेक कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, सब्ज़ी हमारी बिल्कुल अच्छे से बन करके तैयार हो चुकी है। अभी आपको लग रहा है इसमें ज़्यादा पानी है, लेकिन थोड़ी देर के बाद ये पानी अपने आप ही सारा अब्जॉर्व कर लेगी, तो इसलिए हमें यहाँ पर इसको हल्के सी पतली रखना है। तो आधी छोटी चम्मच हमने यहाँ पर डाल दिया है गरम मसाला और आधी छोटी चम्मच लास्ट में हम डाल देंगे आमचूर पाउडर। अब दो से तीन चम्मच हमें यहाँ पर ऐड कर देनी है कसूरी मेथी, इससे टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। और आप चाहें तो यहाँ पर हरा धनिया भी डाल सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर दो चम्मच के करीब कसूरी मेथी डाल दी है। अब सभी को एक बार अच्छे से हमें मिक्स कर देना है और मिक्स करने के बाद गैस की फ्लेम हमें यहाँ पर ऑफ़ कर देनी है और उसके बाद इसको हम गर्मा गर्म सर्व करेंगे। तो देख सकते हैं आप फ्रेंड्स कितनी बढ़िया हमारी सब्ज़ी बन करके तैयार हुई है। तो फ्रेंड्स आप इस सब्ज़ी को एक बार मेरे कहने से ज़रूर बना करके देखना, बहुत ही टेस्टी हमारी सब्ज़ी बन करके तैयार होती है। बच्चे हो या बड़े हों सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आती है। आप इस सब्ज़ी को रोटी के साथ, पराठे के साथ, चावल के साथ, किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। सभी के साथ इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। तो जब भी अब से गर्मियों में आपको समझना है क्या सब्ज़ी बनाई जाए तो आप इस तरीके से बूंदी की ये वाली सब्ज़ी बना करके तैयार कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आज की रेसिपी आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।
और अगर आप मेरी रेसिपी फेसबुक पर देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरे फेसबुक पेज को फॉलो ज़रूर करें। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।